हेलो फ्रेंट सौगत आपके ही चैनल फेंटेसी डॉक्टर में एक बार फिट से जो मैं चम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो ने वाला यहां पे नॉर्थन ब्रेव्स वर्सेज ओटागो वोल्ट सी भी जो मैच होने वाला यहां पे इस मैच की वीडियो वीडियो इ नाम लिखावा दिखाई दे रहोगा सेम नेम से हमारे टेलिग्राम चैनल अवेलेवल है पर आपको हमारे टेलिग्राम के जो रियल और ओरिजनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है आपको करना किया है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलिग से टेलीग्राम चैनल को जॉइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया अब आते हैं वीडियो के में पार्ट पर जो इस मैच में आपके बाई के पिक्स रह सकती है वह चार बाई की पिक्स यह रहने वाली है इसको अच्छे सा एक्स्पेंड करूंगा वीडियो के एंड में तो बाकि जो नए यूजर से जिनको नहीं पता है बाई की पिक्स है क्या तो ऊपर यहां पर आपको वाइट कलर का टैग दिखाई दे रहा होगा जैसे उस पर क्लिक करोगे तो वीडियो नीचे उपन हो जाएगी उस वीडियो को पूरा देख लेने आपको समझ जाएगा लाओं देखो बात करें और यहां पर एन्बी के बार में और यहां पर एक मैच हो चुका है और जो वेन्यू रहने वाल है वह यहां पर सीडन पार्क हमिल्टन न्यूजिलंड जिस पर भी सेम वुमिन मैच हो रहा है बाकि अगर बात की जा तो एक्सपेक्टेड स्कोर हैं क्योंकि आपको बता है न्यूजिलंड के जो ग्राउंड से आपको डेफिनिटली बहुत चोटे ग्राउंड देखने को मिलते हैं और काफी हाई स्कोरिंग मैचिस रहते जाद देखने मैच इसमें लाश्ट मैच ओटागो वोल्ट कर आता वर इंटी फोर मारे थे फोर विक मैच में 166 टर्न बनाए थे और इस सीजन पहले ही मैच में 82 रन के एक अच्छी निंग के लिए तो कहीं लगता है कि वापी स्वाब में चुक और बहुत ही डेंजर्स प्लेर है और डिस्ट्रक्टी प्लेर है अगर सेट रहा तो यह बड़ी इनिंग केलता है वाइस क्रेप बहुत अच्छी बैटिंग करी थे 10 मैच इसमें 292 रन बनाए थे बहुत अच्छी फॉर्म में था और इस सीजन में पहले मैच में 30 रन के एक अच्छी निंग खेली बाकि लिव जॉंसन 6 मैच में 108 रन बनाए एक बड़ा प्लेर अवे लेवाली निक केलने वाला ध्यान र और पहले मैच में 25 रन मारे चाहां चार ओवर बॉलिंग करी और एक लेगे अनारू किचन तो अनारू किचन के अपर ध्यान बनागे रखना इंपॉर्टन पर आपके लिए बनिया कैप्टैंसी के लिए बाकि है डेल फिलिप्स पांच मैच में 60 रन मनाए थे और लास्ट म मैं बॉलर है चाहिना मैं का मतलब आपको कुल्दी प्याद आपको बॉलिंग करते वे देखा सेम लास सीजन 10 मैच में 99 बनाया थे और 10 विकेट लिया थे और इस सीजन बैटिंग तो नहीं पहले मैच में जहां बॉलिंग में 3 वर बॉलिंग करी कोई विकेट नहीं मिला इ बाकी है यहां पर जैकब डफी फास्ट बॉलर है दस मैच में 17 बनाया थे लास सीजन में चार विकेट भी लिया थे बहुत इंपोर्टन प्लेयर है इंटरनेशनल में आपको पता इस सीजन इसी साल स्टार्टिंग में चार विकेट निकाले थे वेस्ट अगेंस्ट खेलते तो काफ एच्छा फास्ट बॉलर होतीनी अच्छी लास्ट माके अगर बैटिंग भी कर लेता बाकी है मैक्स बैकोन पांच मैच में नौ विकेट निकालते लास सीजन में पहले मैच में चार ओवर में दो विकेट निकाले गया बैकोन जेक गिपसन ने सिर्फ दो योवर ड पहलों को था मेरे कॉर्डिंग बनता है हमिश्र दरफोर नाइल ब्रूम पह बनता है अनारू किचन माइकल रिपन दें जयकब डफी और बैकॉन ये एक छे से प्लेयर इंपॉर्टन बनते हैं आपको टीम में लेने से पहले कंसिडर करना चाहिए फटाबट साथे नौट स सीजन में आठ मैच में 108 बनाए थे ग्रेंड लिग की बने है क्योंकि उपनिंग करते हैं नजर रहा है और आपको पाथा टीटवेंट ये से फॉर्मेट में भले कोई भी ओपनिंग करने है तो वह मिशे से एक ग्रेंड लिग के अच्छी बनता है क्योंकि 20 ओर का मैच होता जो बहुत अच्छा बैट्समन है चार मैच में बनाए और बहुत ही क्लासिक है बाकि यह बात करें तो इसको ले सकते हो स्मॉल लिग और ग्रेंड लिग दोनों में अच्छा बैट्समन है बाकि कॉलिंड ग्रेंड आपको पता है न्यूजिलंड के लिए इंटरनेशन रौंडर के रोल प्ले करते हो नजर आए और के लिए अच्छे पिक बनने वाल है बाकि हैंडरी कॉपर का मुझे कहीं कहीं आता है लास्ट सीजन इसने छे बॉल पर छे चक्के लगाए थे डेविच की बॉल पर तो चार बॉल पर चार मैच में चारी सन मनाय थे लास सीजन मैच इसमें 110 न मनाय थे लास सीजन में और 12 विकेट लेते हैं कहीं ना कहीं एक ऐसा उप्शन है बॉल इंग में दियावा बट एक अल राउंडर है कैप्टैंसी वाइस कैप्टैंसी तो ग्रेंड लिंग में जरूर ट्राय करना है बट इवन स्मॉल लिंग में आप चाहो इच्छा सीजन गया थो 9 मैच में 9 विकेट के साथ बाकी है ब्रेट रेंडाल और यहां पर अनुराग गर्मद्व नहीं मुझे बहुत रहता है जब भी में न्यूजरंड का डॉमेश्टे खेलता हूं यह दो नहीं मेरे फेवरेट रहते हैं विकेट टेकर बॉलर में रें यह दो नहीं में बोलता हूं जैसे न्यूजरंड के प्लेर्स को फेवरेट खेलते नहीं है तो कही नहीं है फायदा उठा सकता है यह फ्रेडी वॉकर लासीजन भी निगाले थे तो 3-4 परसंट सेलेक्शन रेट है तो ध्याना के चलना जब टीम में लो तो जैक गिपसन प थोड़ा एक्सपीरेंस है तो कहीं नहीं कहीं फिशर और गिपसन बाहर बैठते मुझे लगता है शायद नजर आ सकते हैं बाकी इंपॉर्टन प्यर बोलूंगो तो मेरे कोडिंग जी ट्राफल बनता है कॉलिंडी ग्रेंडव हैंरी कूपर स्कॉर्ट कुगलाइन थीक है अगर बात की जाए तो यहां पर है फ्रेडी वॉकर जो की एक स्पीन बॉल है तो गेम चेंजर बन सकता है तो फटावर से पहले स्मॉल की टीम को क्रियेट करते हैं टीम मैंने यह बना इसमें कादा चेंज कर सकते हो बकॉक को और शीवर्ट नहीं खेलने होला सेवं को के बैटिंग थोड़ी आ सकती है बाकि आप दोनों में से किसी के साथ भी जा सकते हो बाकि यहां पर है विलियम सन नहीं खेलने वाला बाकि यहां पर है ब्रूम अधरदर फोर और यहां पर मैंने वरावल को लिया है थोड़ा मैं टीर नंटी के पॉंट आप गेम चेंज को आप चाहो तो स्मॉल लिंग में डिफरेंट जाके ले सकते हो कि ओपनिंग करेगा बट ग्रेंड लिंग में ज़रू ट्राइ करना है बाकि लिव जॉंसन के लिखते टिम किस बैटिंग और पर खिलाती है लास सिजन शे मैंच में बनाए थे बाकि मैं बोलूंगा पर रि यहां पर है जोश फिनी क्योंकि अपन करेगा यहां ठीक है बाकि अगर बात की जाए तो क्रिश्टन क्लाइक का नाम नहीं है बाकि बॉल्ट नहीं है यह यह वैगनर नहीं है सोडी नहीं है रेंडाल को जरू ट्राइक करना 12% सेलेक्शन रेट है आप चाहो तो स्मॉल लि यहां पर डिपेंड करता तो किसके साथ जाते हो ठीक है बड़ थोड़ा मैं सव्ड़ा सेफ जाते बैक अन को यह लेकर चलते हैं बाकि आपको अल्री अचोगा बैक आप चाह सकते हैं कि मुझे लगता है कि यहां पर इनकी तोड़ी बैटिंग इस्ट्रॉंग नजर आती ह है ठीक है तो आपके वाइस के तीन ओप्शन अवेलेवल आपको मैं उल्रेडी बताए किस-किस आप जा सकते हो बताए तो फिर से वाइस कप्टेंसी के अप्टेंसी के अप्टेंस यहां पर रहेगा कॉलिन डी ग्रेंडों रधर फोर्ड रिपन किचन और यहां पर है स्को टीम फोर थोड़ा और रिस्की बना रहेते हैं आपे बॉलर्स को फ्रेवर करते हुए तो यह स्मॉली प्लस ग्रेंड लिक की जो मैंने आपको दिया है चीन से चार तीम दे दिया और एक स्मॉली की तीम दिया बाकी जो फाइनल टीम होगी आफ्टर आपको टेलीग्राम प करके देगा एक अधी कैच तो अच्छा कासा प्रॉफिट निकाल के दे सकता है मुझे लगता कहीं दूसरा ग्रेंड होम अगर बॉलिंग कर जाए तो में आप बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कॉंट्रिबूट करेगा मान के चलो एक दो विकित निकाल जाए साथ इस दो विकिट तक एक्सपेक्टेशन रहेंगी और बैटिंग से भी कर लेता है कुछ पांदा सन तो इंपोर्टन नन जाएगा तो यह मेरे कुछ बाइग कर देना चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कर रेट बिटन नीचे दिखाई दे रहा हो और गंटी दबाना और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अप्लोड करूं दोस्तों और फैंट के साथ ज़रूर शेर कर सकते हो कमेंट पर कोई भी कोशन पूछे में रिफलाए करूंगा जब भी रीड करूंगा टेलिग्राम चैनल ज़रूर जोइन करना सका लिंक आपको यू कलर का लिंक होगा जैसे उस पर क्लिक करोगे तो टेलिग्राम चैनल ओपन हो जाएका देन इसको जोइन कर लेना है बाकी मिलते हैं टेलिग्राम पर जहीं दोस्तों बाए बाए